Hello everyone, मैं आशा करती हूँ, आप सभी ठीक होंगे, मैं काजिल धामी, आप सभी का स्वागत करती हूँ यदि आप लोग next CTAG यान की CTAG December 2024 के त्यारी करना चाहते हैं और syllabus को लेके परिशान है कि CTAG का syllabus आपका change होगा या नहीं होगा तो आज की शॉर्ट वीडियो आप लोगों को बहुत जादा मदद करेगे कि आप लोग अभी अपनी त्यारी शुरू करें या ना करें यानि की CTAG का syllabus आपका change हो भी रहा है या फिर जो existing syllabus है वही रहेगा साथे साथ यहाँ पर जो मैं आप लोगों को science math के classes देती हूँ वो कब से होंगी और कौन-कौन से दिन आपको classes देखने को मिलेंगी ये short video आप लोगों को इसमें help करेगी तो देखिए CTAG के अगर हम nature की बात करें तो CTAG के परिक्षा आपकी 2011 से यहाँ पर conduct हो रही है और अभी आप लोगों का ये exam conduct होते होते 7 जुलाई 2024 तक इस exam को conduct किया गया है और इस बीच अगर हम CTAG के syllabus की बात करें तो CTAG के द्वारा जो official syllabus दिया जाता है वे आपका अभी तक सेम रहा है इनफाक्ट आपका CTAG exam जो था बीच में यहाँ पर पहले starting में online यहाँ पर offline mode पर होता था और उसके बाद इस exam को online mode पर shift किया गया और उसके बाद दुबारा offline mode पर shift किया गया still जो CTAG exam का syllabus था वे यहाँ पर सेम रहा तो देखिए क्यों फिर हम लोगों के mind में यह चीज़ आती है कि CTAG exam का syllabus चेंज होगा या नहीं होगा तो देखिए अगर आप हर साल के paper का deep analysis करते हैं अब आप कहेंगे कि हम तो beginner हैं हम क्यों analysis करेंगे हर साल के paper का तो देखिए हमारे द्वारा इस paper को analysis किया जाता है और हम लोग इस exam के paper को के pattern को 2011 से ही यहाँ पर देख रहे हैं और जैसे कि मैंने कहा 2000 यहाँ पर 24 आ गया है और अभी तक यहाँ पर syllabus सेम रहा है तो syllabus में change कहां देखने को मिला तो यहाँ पर अगर आप एक चीज गौर करेंगे तो हर साल कुछ ना कुछ चेंज हो रहा है हर साल कुछ ना कुछ आड हो रहा है आप कहेंगे कि कहां पर आड हो रहा है जब आप कहा रहे हो कि syllabus सेम है अगर आप question paper देखते हो हर साल का तो seat at exam का सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोगों का level जो है अब increase हो गया है आप 2018 या फिर 2018 के पहले के paper देखेंगे 2018 भी क्या 2020 तक के भी paper अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि direct NCRT से question पूछे गया है जो कि आपने अगर normally पड़े भी है या फिर tuition वगयरा भी पड़ा रहे हैं तो आपका easily वो question attempt हो जाएंगे बट ये जब exam आपका online mode पे शिप्ट हुआ था तो जो 6-8 की जो NCRT होती है जिसको हम बहुत basic NCRT बोलते हैं उससे भी बहुत advanced question यहाँ पे बनी थे तो simple सी बात है यहाँ पे syllabus आपका change नहीं हो रहा हर साल कुछ न कुछ आड़ हो रहा है in fact अगर आप CDP की भी बात कर लें सीटाइड के syllabus में direct day नहीं है means वो चीज आपको करनी पड़ेंगी तब जाके उन questions को आप अटेंड कर पाएंगे सीटाइड के questions का अगर हम नीचर देखें तो आपसे assertion reason यहाँ पे पूछे गये हैं assertion reason वाले question अगर आप देखते हैं paper set में तो अभी जो recent exam हो रहे हैं आपको उन में देखने को मिलेगा पर 2020 से पहले वाले paper में assertion reason के question नहीं थे यानि कि सीटाइड का official syllabus तो अभी तक यहाँ पे same है in fact जब आपका offline mode से online mode पे paper shift हुआ और online mode से फिर offline mode पे paper shift हुआ still आपका सीटाइड का syllabus सेम रहा बट changes यहाँ पे क्या हुए आपके exam के level में change हुआ कुछ ना कुछ add होता है और अगर हम अपने subject की बात करें जैसे कि मैं आपको science की classes देती हूँ तो देखिए science का अगर आप 2020 के पहले वाले paper देखेंगे तो आपको लगेगा बड़े basic question है और उन questions के direct answer निकल जाते हैं जैसे कि बतलब कोई आपसे hormone पूछ लिया गया कि यह जो आपका thyroxine hormone है यह कहां से release होता है या फिर goiter को treat करने के लिए आप क्या चीज़ खाएंगे तो इस तरीके से जो basic चीज़े हैं वो पूछ जाते थी या फिर जो diversity in living organism है यह पढ़ना है ऐसा नहीं है साइन्स का जो syllabus आपका 6-8 के NCRT में दे रखा है smartly वहीं से पूछ जाता है for example जैसे कि आपका chapter हो गया light हो गया electricity हो गया इसके अलावा और कौन से chapter हम कह सकते है motion chapter हो गया digestion हो गया respiration हो गया जो ऐसे common chapter है जो कि आपको class 6-8 के NCRT में मिलेंगे still वो class 9-10 के NCRT में मिलेंगे उनको merge करके आपसे question पूछ जा रहा है जैसे कि अभी के recent paper में sound chapter का जो question पूछा गया था जो ceiling होती है वो curve क्यों बनती है ये concept आपका class 9-9 के NCRT में दे रखा है तो यहाँ पर आप लोगों से जो examiner है वो smartly चीजे पूछ रहा है वो chapters यहीं से ले रहा है बट उनका जो difficulty level है up to 10 तक यहाँ पर रख रहा है तो आपको इस तरीके से त्यारी करनी है बार-बार confuse नहीं होना और देखिए अगर syllabus change भी हो जाता है दुनिया जहान का तो जो CTAT का आपका 6-8 level यान की junior level का जो paper होता है उसमें basic NCRT आपसे पूछी ही जाएगी उसमें कोई भी supplement नहीं होगा तो यह चीज तो आपको करनी पड़ेगी और अगर मैं classes की बात करूँ तो जैसे कि मैंने कहा कि notification आने के बाद आपकी math की class शुरू होगी और pedagogy की और क्यूंकि science का syllabus बहुत जादा होता है तो science हम अभी से start कर रहे हैं और classes जो होगी वे आपकी Monday, Wednesday और Friday की होगी classes में आपको recorded मैंने में share करती हूँ classes के लिए कुछ भी pay नहीं करना मुझे कई सारे whatsapp message आगे कि हमें group में add कर लीजिए हमें batch का बता दीजिए जो Monday से start हो रहा है यह जो Monday, Wednesday, Friday आपके classes होंगी यह YouTube चैनल पे ही upload होंगी इसी चैनल पे अगर आपको notification ना भी मिले तो Monday, Wednesday, Friday को चैनल पे आके वीडियो सेक्शन में आप ज़रो देखेगा कि कोई नई वीडियो आई या नही आई otherwise आप लोगों को comment section में telegram group का link पिलेगा उसको आप join करिए उसमें आप लोगों को classes की जो link होगी वो वहाँ पे available होगी जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ NCRT का जो आपके science का portion है वो यहाँ पे cover करूँगी जो की CTAG paper 2 जैसे कि मैंने कहा मैं आपको science on maths के class देती हूँ maths के class जो है अभी मैं बार बार खह रही हूँ देखिए वीडियो अपलोड करते साथ comment section ने फिर आ जाएगा कि ये class कब होगी वो class कब होगी maths की after notification में start करूँगी science हम अभी इस लिए start कर रहे हैं क्योंकि science का syllabus complete करने में 3-4 महिने हमें कम से कम लगते हैं फिर उसके बाद previous question फिर revision जैसे कि आप लोग जानते हैं कि यहाँ पर मैं आप लोगों को पिछले CTAG में भी content पढ़ा चुकी हूँ कई सारे candidate का यहाँ पर videos देखके भी ये exam यहाँ पर clear हुआ है अगर आप consistently हफ़ते में सिर्फ तीन दिन ये classes लेते हैं तो आप लोगों का exam बहुत अच्छा जाएगा otherwise यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है NCRT जो है कोचीज रीड करनी है तो जो syllabus को लेके बहुत बड़ा महौल बना रखा है कि change होगा change होगा देखिए अगर future में जाके कुछ changes होते हैं तो officially आपको पता चल जाएगा in fact अगर change होगा भी तो मैं आप लोगों की classes जो है उसी तरीके से modify कर दूँगी जिस तरीके से आपका syllabus change होगा तो यह stage के लिए आप यहाँ पर attention free रहिएगा और साथे साथ मैं CETAT exam के paper to science के notes जो हैं वो provide करती हूँ science math section के जिसके hand written notes है अब देखिए कई सारे candidate का doubt होगा कि जब classes हैं तो फिर paid notes अलग से क्यों हैं तो classes आप लोगों की white word में जिस तरीके से में लिख रही हूँ इस तरीके से होगी bilingual और जो hand written notes हैं वो मेरे through लिखे हुए हैं जो की bilingual form है मैंने लिखे हैं तो जिनके पास यहाँ पर अलग से notes ready करने का यह NCRT पढ़ने का time नहीं है वो इन notes को purchase कर सकते हैं जिसमें जैसे कि मैंने आपको बताया है light chapter हो गया electricity हो गया motion हो गया digestion हो गया sound हो गया respiration हो गया इन सभी chapters का content मैंने up to 10 ठरखा हुआ है ताकि आपको अलग से NCRT पढ़के दुबारा confused होने की ज़रूरत ना पढ़े तो यहाँ पर syllabus को लेके जो confusion थी I hope वो clear हो योँगी और classes में आप लोग Monday, Wednesday, Friday यानके कल से ही हम मिलेंगे evening में most probably मैं 6 बजे के आजबास जो है video upload करूँगी और telegram group में आप लोगों के साथ link share करूँगी I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और जो बहुत सारे confusion है आपको syllabus को लेके वो आप लोगों का clear होगा आज की इस वीडियो में इतना ही अब मैं आप से मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले topic के साथ बाई बाई टेक केर